Hello guys, technical human boss में आपका स्वागत है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप Paytm से किसी भी बैंक अकाउंट में मनी को किस टाइप से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स Paytm में ये ऑप्शन रहता है, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे लोग ये परेशान रहते हैं कि हमें जो है बैंक जाना है, वहाँ से मनी ट्रांसफ़र करवानी है किसी दूसरे बैंक अकाउंट में, या फिर किसी साइबर कैफ़े जाना है, साइबर कैफ़े जाके वो रुपये भी देते हैं और फिर वो जानकारी ना होने की वजह से ये सब करना पड़ता है। अगर आपको ये सब चीज़ जानकारी रहेगी, आप घर बैठे भी आसानी से मनी ट्रांसफ़र कर पाएंगे। Paytm ने खुद ये ऑप्शन दिया है कि आप आसानी से Paytm की मनी ट्रांसफ़र कर पाएँ, तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत कभी नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, अब आप भी इस वीडियो के बाद मनी ट्रांसफ़र आसानी से कर पाएंगे। आपको सबसे पहले यहाँ पे Paytm application को यहाँ पे पहले डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर खोलना है। प्ले स्टोर खोलने के बाद यहाँ पे Paytm application को यहाँ पे यहाँ पे जो ये वाला लोगो आ रहा है इस पर क्लिक करके इंस्टॉल कर देना। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है, आपका समय बचाने के लिए मैंने इंस्टॉल करा हुआ है। अब आपको देखो यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपके में ऑलरेडी पहले से इंस्टॉल हो और तब भी आपको यहाँ पे आना है और चेक करना है कि आपका ये अपडेट वाला ऑप्शन तो नहीं आ रहा, क्योंकि अपडेट वाला ऑप्शन जब आता है तो आपको अपडेट का लिए मांगता है, क्योंकि Paytm में नए नए अपडेट आते रहते हैं। कोई भी एप्लीकेशन है अपडेट जब तक नहीं होगी वो सक्सेसफुली सही तरीके से वर्क नहीं करती। कभी कभी क्या होता है कि बहुत सारे देखा होगा पेंडिंग में चले आता है या मनी सेंड नहीं हो रही है, बैक हो जा रहा है, तो ये सब प्रॉब्लम अपडेट ना होने की वजह से होती है। इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप ये Paytm application को अपडेटेड कर लें। अपडेट करने के बाद अब आपको सिंपली इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपसे लॉगिन सिक्योरिटी के लिए मांगेगा, तो आपको मोबाइल नंबर डाल देना, ओटीपी से वो सिंपली लॉगिन हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल सा छोटा सा स्टेप है। उसके बाद जैसे ही आप इसको ओपन कर लेंगे, उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन आ रहे हैं। एक तो स्कैन एंड पे, मोबाइल से ट्रांसफ़र करना चाहे मोबाइल से भी कर सकते हैं, और लिंक यूपीआई, लिंक रुपे debit credit card, UPI credit card के द्वारा करना चाहते हैं, या फिर टू बैंक अकाउंट्स, या फिर सेल्फ बैंक अकाउंट, मतलब आप बैंक किसी अन्य बैंक में करना चाहते हैं या फिर अपने सेल्फ अकाउंट में कि जो भी आपने ऐड कर रखे होंगे बैंक अकाउंट इसमें Paytm में, उसमें करना चाहते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे बैंक अकाउंट में करना चाहता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, अगर किसी ने मोबाइल नंबर दिया है कि भाई मोबाइल नंबर ये है और मेरा यूपीआई वगैरह से लिंक है, तो आप उसके द्वारा भी यहाँ पे टू मोबाइल वाले ऑप्शन पे जाके उसमें मोबाइल नंबर डाल दीजिए, आपका वो ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ से भी सेंड कर पाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं जैसे बैंक अकाउंट में मुझे ट्रांसफ़र करना है तो मैं इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। उसके बाद आपके सामने कुछ स्टेप से इंटरफेस खुलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर की साइड सबसे ऊपर आ रहा है टू बैंक अकाउंट डिटेल। आप बैंक अकाउंट डिटेल के द्वारा सेंड करना चाहते हैं या फिर सेल्फ बैंक अकाउंट, मतलब जो आपने बैंक ऐड कर रखे हैं इसके द्वारा करना चाहते हैं, या फिर एंटर मोबाइल नंबर या यूपीआई नंबर। ठीक है फ्रेंड्स, आपके यूपीआई आईडी होती है, ठीक है फ्रेंड, एट the rate करके जो यूपीआई आईडी होती है, अगर किसी ने यूपीआई आईडी दे रखी है कि मेरा इस यूपीआई आईडी पे सेंड कर दीजिए, आप उसके द्वारा भी कर पाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद देख सकते हैं यहाँ यहाँ पे यूपीआई आईडी या फिर एनी ऐप, आपकी कोई भी अगर यूपीआई आईडी है या फिर मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर के द्वारा करना चाहते हैं, जो भी उसने Paytm या फिर आपके फ़ोन पे या फिर भीम यूपीआई से लिंक कर रखा हो और उसकी वो नंबर दे देता है कि मेरा इस नंबर से लिंक है, तो आप उसके द्वारा भी कर पाएंगे। अब फिलहाल यहाँ पे बात करेंगे कि हमारा बैंक अकाउंट में किस टाइप से सेंड होगा, जो कि पासबुक किसी ने पकड़ा दी है और हम उसके द्वारा सेंड करना चाहते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे एंटर बैंक अकाउंट डिटेल वाले ऑप्शन पे आपको आना है। जैसे ही आप एंटर बैंक अकाउंट डिटेल वाले ऑप्शन पे आएंगे, उसके बाद देख सकते हैं बैंक अकाउंट नंबर पूछा जा रहा है। बैंक अकाउंट नंबर आपको डाल देना है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद बैंक अकाउंट का नाम, बैंक का नाम क्या है, जैसे बैंक नेम पे सेलेक्ट करेंगे उसके बाद बैंक नेम के लिए आ जाएगा आपका उसका बैंक अकाउंट, बैंक का नाम क्या है, क्योंकि इसमें नाम की भी पूछी जाती है। नाम के बाद क्या आता है वो मैं आपको बताता हूँ, पहले मैं इस डिटेल को फिल कर लेता हूँ। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले बैंक अकाउंट नंबर आ रहा है, उसके बाद बैंक का नाम आ रहा है, उसके बाद आईएफएससी कोड। आईएफएससी कोड होता है आपका बैंक में, जैसी आप बैंक की पासबुक होती है उसमें भी साइड में लिखा रहता है, या फिर जिस पे भी आप भेजना चाहते हैं उससे कह दीजिए बैंक का आईएफएससी कोड और बताए उस जिसके माध्यम से वो पैसा आसानी से सेंड कर पाए। ठीक है फ्रेंड्स, बैंक की आईएफएससी कोड आपको ये देख सकते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन भी आता है, जब आप यहाँ पे फिल नहीं करेंगे तो फाइंड आईएफएससी कोड पे क्लिक करके भी वहाँ से आप चेक कर पाएंगे कि आपका बैंक उसी बैंक का आईएफएससी कोड क्या है। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे फिल कर दिया इसीलिए यहाँ पे राइट आ रहा है। उसके बाद रिसीवर नेम, मतलब उसका नाम क्या है जिस पे आप भेजना चाहते हैं, जो भी उसके बैंक अकाउंट में नाम लिखा हो वो आप यहाँ पे से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली आपको प्रोसीड के बटन पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे प्रोसीड के बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपसे दोबारा से यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए पूछा जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे दोबारा से यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए पूछा जा रहा है कि आपका बैंक अकाउंट नंबर ये है और ये कौन सा बैंक है, आईएफएससी कोड क्या है, रिसीवर नेम क्या है, दोबारा से पूछा जा रहा है ताकि आप कंफर्म कर पाएँ कि वही अकाउंट डिटेल है जिसमें पैसा सेंड हो रहा है। उसके बाद जैसे ही आप प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे, प्रोसीड के बटन पर क्लिक करते ही आपका यहाँ पे अमाउंट आ जाएगा कि अब आप अमाउंट कितना सेंड करना चाहते हैं। तो अमाउंट सेंड करने के लिए आप जैसे यहाँ पे बीस रुपये सेंड करना चाहते हैं तो मैं बीस रुपये यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे बैक का बटन पे आता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, बैक के बटन पे क्लिक करें, आप बीस हज़ार सेंड करिए या फिर तीस हज़ार सेंड करिए, आप जितना सेंड करना चाहते हैं वो आप अमाउंट लिख सकते हैं। मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पे बीस रुपये सेंड कर रहा हूँ। उसके बाद प्रोसीड सिक्योरिटी वाले बटन पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड सिक्योरिटी पे बटन पे क्लिक करेंगे, जो भी आपने बैंक अकाउंट ऐड कर रखे होंगे अपने पेटीएम में वो आपके सामने आ जाएंगे। तो मैं यहाँ पे पेटीएम पेमेंट बैंक से यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे पे सिक्योरिटी वाले बटन पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं पे सिक्योरिटी वाले बटन पे क्लिक करूंगा, मुझसे यहाँ पे फिंगरप्रिंट मांगा जा रहा है। आप पासवर्ड लगाना चाहते, पासकोड जो चार डेट का आपने सेट करा है वो लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं। मैं जैसे ही फिंगरप्रिंट लगाऊंगा उसके बाद ये फैच करेगा और मेरी मनी जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पे ठीक है फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सक्सेसफुली मनी यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया है। आप भी इसी तरीके से यहाँ पे मनी ट्रांसफ़र यहाँ पे आसानी से कर पाएंगे। अब इसी का स्क्रीनशॉट लेके उस पर भेज दीजिए और बताइए कि मैंने यहाँ से मनी ट्रांसफ़र कर दी है। उसके में भी खाते में जो होगा वो बैलेंस जैसे भी चेक करता होगा वो चेक कर लेगा। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरीके से आप पेटीएम से आसानी से मनी को ट्रांसफ़र कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको और भी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। Thanks for watching.